आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे हम recognize करें कि कोई company या organization fraud है या नहीं है कैसे हम उसकी authenticity को परखेंगे पूरा वीडियो ध्यान से देखेगा चुकि मैं इसमें 5 ऐसे important point को लेकर मैं इसमें discussion करूँगा जिसके basis पर हम ये analysis कर सकते हैं और एक judgment तक तो पहुची सकते हैं कि हाँ भी ये company जिसके साथ हम deal करने जा रहे हैं वो चाहे machine खरीदना है या किसी भी type का वो authentic है, genuine है या नहीं है पूरा वीडियो ध्यान से देखेगा, skip मत किजेगा ये आपके life के लिए बहुत ही important वीडियो है सबसे पहला point, कोई भी business हो, उसका registration होना बहुत ही must है government के साथ में सबसे पहला registration किस type का होता है, sole proprietorship registration second होगे आपका partnership, third होगे आपका limited liability partnership जिसको हम लोग short में LLP भी बोलते हैं fourth होगे आपका private limited company इन चारों में से किस में वो registered है, उसका mode क्या है, company अगर registered है तो किस mode में registered है इन चारों में, ये आपको देखना ज़रूरी है वैसे अगर company private limited registered हो, तो उसको सबसे ज़्यादा हम genuine मान सकते हैं point number second, एक बार company ने खुद को government के साथ registration तो करवा लिया लेकिन अगर वो business run कर रही है, तो उसने क्या-क्या certificate लिये है, जो कि आज के date में business करने के लिए important है सबसे पहला, कोई भी business करने के लिए आपको GST का number एक लेना important है और वो खास करके अगर वो company बड़े level पर काम करी है, तो वो वैसे भी must हो जाता है बावजूद इसमें एक tax का slab बना हुआ है, लेकिन एक चीज ध्यान देने योग्य बात है कि अगर वो company एक state से दूसरी state में समान को खरी दिया, बेच रही है तो उस case में भी उसको GST लेना पड़ेगा ये चीज आपको देखना जरूरी है, पहला number point second हो गया इसमें ISO certification ISO certified company एक genuine company होती है ये इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, चुकि ये company का जो certificate होता है ये सिर्फ भारत सरकार के तरब से ही मिलता है और उसको proper में एक decorum होता है, उसको पूरा करना must होता है चुकि ये quality maintain करने वाली company को ही दिया जाता है और जो company ले लेती हैं, उनको quality maintain करना must हो जाता है तो ये कहीं न कहीं एक authenticity के लिए best प्रमाण है अगर कोई भी company ISO certified है तो third number point, अगर कोई भी company manufacturer है तो उसके factory के license होने must होंगे ये चीज़ को भी आप देखिएगा कि factory के license उसके पास है या ने fourth, अगर वो manufacturer नहीं है, किसी type का trader है तो trading का license होगा तो ये होगे हमारा certification का part third होगे हमारा online presence verification आज की date में कोई भी company हो, उसका online presence होना तो must है अगर कोई company RCA है, जिसका online में कोई presence ही नहीं है तो उसमें आपको क्या देखना है, तो सबसे पहले company का website देखिए website genuine है कि नहीं, वो आपको एक बार देखने में समझ में आ जाएगा चुकि जो भी genuine companies का website है, उसके standard और जो एक fake type की company होती है उनके website के standard में आपको बहुत कमी दिखेगी website पर phone number क्या लिखा हुआ है, contact us के page में, about us का page में आप जरूर जाकर देखिए इस दो चीजों पर आपको समझ में आ जाए कि website कैसा है, website कब बना है, ये भी चीज देखना जरूर है second होगे आपका, google में आप जाकर उस company का नाम के साथ scam जोड़कर आप सर्च करिए आपको समझ में आ जागा, जैसे माल ये कोई ABCD कोई company है, तो हमने google में जाकर सर्च करना है, ABCD scam अगर वो company really में इस टाइप की होगी, तो आपको वो दिख जाएंगे third होगे आपको google में reviews उसका देखना जरूर है, friends, review एक ऐसा चीज होता है, जो की public देते है और अगर google में एक बार वो चला गया, तो वो फिर मिटता नहीं है, वो कोई भी नहीं मिटा सकता है वो सिर्फ google के ही हाथ में होता है, तो कोई भी company होगी उसका google पे, अगर presence होगा online में तो उसके website के basis पर वहाँ पे एक review जरूर होता है, तो आप review को through भी आप देख सकते हैं कि भाई company का क्या रहा है इसके बाद होगे आपका social media का जितना भी platform है, खास करके facebook हो गया और आज की date में youtube हो गया, एक twitter भी हम मान सकते हैं तो facebook और youtube इन दोनों पर आप देखिए जाकर कि वहाँ पर भी जाकर आप देखिए कि company का क्या performance है, वो किस टाइप के post वो regular basis पर डाल रही है या कब से डाल रही है चुकि facebook में भी अगर कोई post किसी ने 2011 में डाला था, तो उसको वो 2010 नहीं कर सकता है, 2011 ही रहेगा तो इससे भी समझ में आ जाता है कि company कितने साल पुरानी है, second facebook पर भी आप देखे होंगे कि बहुँज अगर reviews का एक option होता है और लोग 4 star, 3 star देकर good, bad या कुछ भी इस टेप का comment पास किये होते हैं वहाँ भी आप देख सकते हैं, इसके अलावा आपका एक हो गया, जितने भी type के classified website है, जैसे आपका sulekha.com हो गया, या आपका just dial.com हो गया, अगर उस पर ये company, कोई भी company अगर वहाँ पर registered है, तो वहाँ भी आपको public reviews दिखेंगे, जो कि आपको बताएगी कि वो company किस type की है आप इन सारे माध्यम को यूज करके आप उस company का online reputation चेक कर सकते हैं, reputation कैसा है ये online बता देता है, offline तो बहुत लोगों को आपको जानते भी नहीं होगे, लेकिन online सब कोई बता देता है, फूर्थ हो गया इसमे payment का mode, दोस्तों अगर company बढ़िया है, अगर company पुरानी है, तो उस company का current account होगा ही होगा, तो कोई भी company से अगर आपकी बातचीत हो रही है, तो आप देखें कि वो payment के लिए किस mode को accept कर रहा है, उसमें आप जान दीजी कि उसके company के नाम का bank account है या नहीं है, उस company के नाम का अगर bank account है, तब तो एक हद तक सही है, क्योंकि current account होना आज के date म किसी भी business के लिए एक बहुत ही important चीज है, आप उसके थिरूँ कोई भी बाद में चक्कर होता है, तो हम उसको track out जरूर कर सकते हैं, लेकिन अगर इसी में अगर वो saving account करके use कर रहा है, तो आप उस type के companies को avoid कीजिए, अगर आप लंबा या बड़े amount का purchasing करने के लिए जा रह लास्ट हो गया हमारा physical verification of the company, company चाहे online कितनी भी अच्छी हो, चाहे उसका bank account कुछ भी हो, registration कुछ भी हो, अपने website पो दिखा रहा है, लेकिन हम उसको तब तक यकीन हमें नहीं करना चाहिए, जब तक हम physical उसका verification ना करने, कोई भी चीज आज के date में बे धड़क आप अगर ब business से start करने वाले startup है, मैं खास करकर उनको बता रहा हूँ कि अगर आप कोई भी step का deal करने के लिए जा रहे हैं, तो physical verification जरूर करिए, जा कर देखिए, सबसे पहला point, office किस जगपे located है, office का size क्या है, office का interior क्या है, office का address कितने दिन से उस जगपे है, ये आपको वहाँ पर जाने के बाद खुद ही समझ में आ जाएगा, नई company वह एकदम जैसे तैसे होती है, लेकिन अगर well managed company है, तो उसका office एक बहुत ही managed company के type से आपको दिखेगा, उसके जो भी staff होंगे, उनका address code होगा, वहाँ का interior बहुत ही अच्छा होता है, इसके अलावा इसमें honor से अगर आप मिल पूरी नहीं कि सारे नए honor बेकारी होते हैं, लेकिन नए honor भी अगर है उस company का, तो उसका क्या बातचित करने का तरीका, उसका behavior कैसा है, इसी समझ में आ जाए कि वह आदमे किस level का है, उसे हमारे को deal करनी चाहिए और नहीं करनी चाहिए, अगर factory है, तो factory का क्या size है, factory में कि जाके लेना है, तो just avoid this, तो ये रहा मेरा punch point जिसके basis पर आप जरूर आप देख सकते हैं, company की authenticity क्या है, इसके अलावे भी कुछ point हो सकते हैं, जो शायद मैं छूट गया है, आप comment के थूर जरूर बताइए, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और ये आपके career के लिए helpful रहा होगा, अगर आपने मेरे channel को subscribe नहीं किया है, अगर आप नए subscriber हैं, तो इसको subscribe कर लिजिए, bell button को जरूर दबाइएगा, और पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much, take care, bye bye